Dear students, myself Dr. Ashish Garg, Associate Professor in Chemistry, Seth R N RUIA Government College, Ramgarh Shekhawati, District Sikar, Rajasthan. बच्चों, B Sc Part 3 में हमने मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ the complexes, धातु संकुलों का चुंबकीय व्यवहार किस प्रकार का होता है, हमने ये टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है। और आज के सेशन में हम मैग्नेटिक बिहेवियर जो संकुलों का होता है उसमें एक प्रॉपर्टी फेरी मैग्नेटिज्म, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। मैं आपको एक बार रिकॉल करा दूं। देखो बेटा, हमने अनुचुंबकीय पैरामैग्नेटिज्म उसके बारे में हमने अध्ययन किया। हमने देखा कि, अ, संकुल यौगिक जिनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और उनको जब हम मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बढ़ जाती है। हम इसको इस तरह से कहें कि इस प्रकार के पदार्थ जिनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं या संकुल यौगिक जिनमें धातु में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये चुंबकीय बल रेखाओं को आकर्षित करते हैं। दूसरे प्रकार के हमने देखे बच्चों कि डायामैग्नेटिक, मैंने बार-बार इस बात को फोकस किया है, आप जब पढ़ें इसको, डायामैग्नेटिक डी आई, आप इसको कोरिलेट कर लीजिए याद करने के लिए। डाई माने दो, इलेक्ट्रॉन्स आर पेयर्ड, कंपाउंड्स जिनमें युग्मित इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये चुंबकीय बल रेखाओं को प्रतिकर्षित करते हैं और इसे हिंदी में कहते हैं प्रतिचुंबकीय, राइट। तो बच्चों, प्रतिकर्षित करते हैं प्रतिचुंबकीय, क्योंकि बच्चे कई बार जब एग्जाम में लिखते हैं तो इसको मिक्स कर देते हैं, paramagnetism, diamagnetism, ferromagnetism, ferrimagnetism, anti ferromagnetism, इन प्रॉपर्टीज को बच्चे मिक्स कर देते हैं। तो पैरामैग्नेटिक अनुचुंबकीय प्रॉपर्टी हो गई ऐसे संकुल यौगिक जिनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। नंबर दो, ऐसे यौगिक जिनमें पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, सभी इलेक्ट्रॉन्स युग्मित होते हैं, डायामैग्नेटिक। तीसरा बच्चों हमने इसमें पढ़ा था फेरोमैग्नेटिज्म, राइट, यानी ऐसे अनुचुंबकीय कंपाउंड संकुल यौगिक हम कहें या तो, अ, ऐसे यौगिक या फिर संकुल यौगिक पदार्थ या संकुल यौगिक जिनमें सभी इलेक्ट्रॉन्स का स्पिन एक जैसा होता है। बच्चों यहां पर जरूरी क्या है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स का होना। तो सभी इलेक्ट्रॉन्स का स्पिन जब मैग्नेटिक फील्ड में हम रखते हैं तो उनका स्पिन एक डायरेक्शन में हो जाता है, हम कहें या तो क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज। नाम है फेरोमैग्नेटिज्म। बच्चों चूंकि ये प्रॉपर्टी आयरन की होती है प्रमुख रूप से, है ना, तो इसलिए इसका नाम दिया गया फेरोमैग्नेटिज्म। हम देखते क्या हैं कि यदि हम किसी मैग्नेटिक फील्ड में आयरन को, लोहे को हम रखते हैं तो उसके अंदर एक परमानेंट मैग्नेट डेवलप हो जाता है, राइट। अ, मैंने दो बातें बताई थी, एक बताया था क्यूरी टेम्परेचर, कि जब हम ऐसा आयरन जिसको हमने मैग्नेटिक फील्ड में रखने के बाद उसके अंदर मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को डेवलप किया है, राइट, यानी उसके जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक डायरेक्शन में हो जाते हैं, तो ऐसे चुंबकीय पदार्थ को हम जब गर्म करते हैं तो क्या होता है, इनका ये जो एक डायरेक्शन का स्पिन होता है इलेक्ट्रॉन्स का वो समाप्त हो जाता है, और समाप्त होने के बाद एक स्थिति ऐसी होती है कि जब इनमें पूरी तरह से चुंबकत्व समाप्त हो जाता है, that is the Curie temperature. हमने उसे टीसी से डिनोट किया था। नाउ थर्ड प्रॉपर्टी बच्चों इसके अंदर एंटी फेरोमैग्नेटिज्म, राइट। और एंटी फेरोमैग्नेटिज्म में हमने क्या देखा था कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, लेकिन ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक क्लॉकवाइज तो दूसरा एंटी क्लॉकवाइज, यानी total magnetic moment zero. So that is the anti ferromagnetism, right. बच्चों ये हमने अब तक पार्ट वन टू थ्री तीन पार्ट्स में हमने इसको हमने डिस्कस किया। यहां पर हम टॉप, हमारा जो आज का टॉपिक है that is, uh, फेरी चुंबकत्व, फेरी मैग्नेटिज्म, राइट। देखिए बच्चों होता क्या है कि फेरी मैग्नेटिज्म ये ferromagnetism and anti ferro, anti ferri magnetism, anti ferromagnetism, मैं एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं उसे। फेरी मैग्नेटिज्म क्या होता है? फेरोमैग्नेटिज्म व एंटी फेरोमैग्नेटिज्म, इनके बीच की प्रॉपर्टी होती है, राइट। क्या होता है बच्चों, देखिए यहां पर मैं आपको बताऊं, यहां पर फेरोमैग्नेटिक में क्या हो रहा है, इस तरह से, इस तरह से, this is the ferromagnetic, right. यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर इस तरह से, जैसा मैंने कहा है, एक क्लॉकवाइज तो दूसरा एंटी क्लॉकवाइज। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, है ना। ये जो प्रॉपर्टी होती है, यहां पर हम क्या देखते हैं, ये इन दोनों के बीच का, इनकी middle state, this is the ferrimagnetism. तो देखिए बच्चों, यह प्रभाव फेरोमैग्नेटिज्म व एंटी फेरोमैग्नेटिज्म इनके बीच का प्रभाव होता है और इसमें विपरीत चुंबकीय आघूर्ण एक दूसरे को कुछ सीमा तक तो नष्ट करते हैं। देखो बच्चों, फेरीमैग्नेटिज्म में क्या हो रहा है, ना तो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स क्लॉकवाइज हैं या एंटी क्लॉकवाइज हैं, राइट, यानी इनका डायरेक्शन एक है। जैसा हमने कहा कि लोहे को जब हम मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो इसके अंदर एक परमानेंट, you know, एक स्थायी चुंबक के गुण आ जाते हैं। तो फेरी मैग्नेटिज्म में एक स्थिति तो ये वाली है और एक स्थिति एंटी फेरोमैग्नेटिज्म। एंटी फेरोमैग्नेटिज्म का मतलब हुआ एक का क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन, दूसरा एंटी क्लॉकवाइज। इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड उपस्थित होने चाहिए दोनों के अंदर, लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, मैग्नेटिक मोमेंट जीरो, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज, दूसरा इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज। फेरी मैग्नेटिज्म में क्या हो रहा है, बीच की स्थिति, दो इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज या तीन इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज और एक इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज, राइट। यानी यहां पर चुंबकत्व पूरी तरह समाप्त नहीं होता, राइट, यानी कुछ चुंबकत्व यहां पर बना रहता है, क्योंकि यहां पर क्या हो गया, एंटी फेरोमैग्नेटिज्म में मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कंप्लीटली खत्म हो जाती है। क्लियर? तो बच्चों देखिए, यहां पर फेरी मैग्नेटिज्म में कि विपरीत चुंबकीय आघूर्ण एक दूसरे को कुछ सीमा तक तो नष्ट करते हैं, लेकिन पूर्ण रूप से नष्ट नहीं करते हैं। अतः इस प्रकार के पदार्थों का कुछ चुंबकीय आघूर्ण होता है। बच्चों देखिए, मैं आपको एक बार फिर बता दूं थोड़ा सा, यहां पर स्थायी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी डेवलप हो जाती है जब हम लोहे को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखते हैं। यहां पर ऐसा नहीं होता, right. One is you know because एक इलेक्ट्रॉन जो डेवलप करता है मैग्नेटिक मोमेंट, दूसरा उसको समाप्त कर देता है, तो यहां पर magnetic property, magnetic moment zero, this is the anti ferromagnetism. लेकिन यहां पर फेरीमैग्नेटिज्म के अंदर मैग्नेटिक मोमेंट कुछ होता है, दो इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज, एक इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज, तीन इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज और एक इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज, यानी एक समाप्त करता है, दो तीन उसके अंदर डेवलप करते हैं। तो फेरीमैग्नेटिक प्रॉपर्टी, जैसा मैंने यहां पर कहा है, ये प्रॉपर्टी इन दोनों के बीच की प्रॉपर्टी है। किस किस के? Ferromagnetism and anti ferromagnetism. Clear बच्चों? एग्जाम्पल यहां पर दिया है हमने F E three O four, this is the oxide of iron. हम देखते क्या है बच्चों यहां पर कि फेरीमैग्नेटिज्म कुछ इलेक्ट्रॉन्स के चक्रण विपरीत दिशा में, यहां पर कुछ इलेक्ट्रॉन्स के चक्रण यहां पर विपरीत दिशा, so this is the property. मैंने ये, ये हेडिंग डाला है बच्चों यहां पर, ये this is the, ये इसका हेडिंग है यहां पर, है ना। This is the, आपको लिखना है इस तरह से बना करके, दो इलेक्ट्रॉन आपको क्लॉकवाइज दिखाने हैं, एक एंटी क्लॉकवाइज दिखाना है, या फिर दो क्लॉक, दो इलेक्ट्रॉन्स आप एंटी क्लॉकवाइज दिखाइए, एक क्लॉकवाइज दिखाइए, या फिर तीन इलेक्ट्रॉन आप क्लॉकवाइज दिखाइए, एक इलेक्ट्रॉन आप एंटी क्लॉकवाइज दिखाइए। क्लियर? तो ये हमें इस तरह से इसको, अ, हमारे एग्जाम के अंदर कॉपी में इस, अ, इस, you know, इस तरह के इस स्ट्रक्चर को हमें बनाना है। तो इस प्रकार यह स्पष्ट है कि यदि एटम में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो इनमें अनुचुंबकत्व पाया जाता है, राइट, जबकि कुछ में फेरोमैग्नेटिज्म पाया जाता है। तो बेटा मैंने जैसा आपको बताया, this is the paramagnetism and this is the ferromagnetism. Clear? इस प्रकार अनुचुंबकत्व के लिए आवश्यक शर्त क्या है कि पदार्थ में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए एवं किसी पदार्थ के फेरीमैग्नेटिज्म दर्शाने के लिए अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के लिए निम्न शर्तें आवश्यक हैं। देखो बेटा, यहां पर मैंने ये तीन कंडीशंस लिखी हैं कि अगर कोई कंपाउंड फेरीमैग्नेटिज्म शो करता है, नंबर एक, ऊर्जा पट्टियां सक्रिय होनी चाहिए एवं परमाणु परस्पर, यहां पर बच्चों हम जैसे एक्सप्लेन करते हैं बैंड थ्योरी, है ना, बैंड थ्योरी में हम, अ, एक्सप्लेन करते हैं किस तरह से बैंड्स का फॉर्मेशन होता है। यहां पर ऊर्जा पट्टियां सक्रिय होनी चाहिए, नजदीक होनी चाहिए एवं परमाणु परस्पर इतनी दूरी पर होने चाहिए कि उनके परमाणवीय कक्षक परस्पर अतिव्यापन करके आंशिक रूप से सहसंयोजक बंध बना सके, नहीं तो इलेक्ट्रॉन्स का युग्मन नहीं हो पाता है। तो this is the first condition कि यहां पर परमाणु एक दूसरे के नजदीक होने चाहिए जिससे उनके बीच में इस तरह का बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाए। क्लियर? क्योंकि हम क्या कह रहे हैं यहां पर कि यहां पर ये इलेक्ट्रॉन्स क्या हैं? अलग-अलग परमाणुओं के, राइट। दूसरा पॉइंट है यहां पर, दो इलेक्ट्रॉन्स के अंतर परिवर्तन से संबद्ध ऊर्जा को एक्सचेंज इंटीग्रल कहते हैं। बच्चों क्या होता है यहां पर, जैसे यहां पर दो पैरेलल हैं, एक एंटी पैरेलल है, सो this is the, अब ये वाला बच्चों पैरेलल हो गया, ये एंटी पैरेलल हो गया, है ना। सो दिस इज द, इस टर्म को, है ना, ये जो टर्म है इसे हम कहते हैं एक्सचेंज इंटीग्रल। बच्चों फेरी मैग्नेटिक पदार्थों के लिए एक्सचेंज इंटीग्रल का मान धनात्मक होना चाहिए और ऐसा उस स्थिति में होता है जब इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षण बल इलेक्ट्रॉन नाभिक आकर्षण बल से अधिक हो जाता है। देखो बेटा, ये जो प्रॉपर्टी है यहां पर हम क्या कह रहे हैं कि होता क्या है, हम यहां पर आयरन की बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस इनके बीच में अट्रैक्शन होता है और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होता है। हम जब शील्डिंग इफेक्ट पढ़ते हैं, डीशील्डिंग इफेक्ट पढ़ते हैं, वहां पर पढ़ते हैं कि दो फोर्सेस, एक फोर्स होता है इलेक्ट्रॉन का न्यूक्लियस का अट्रैक्शन जो कि एटॉमिक साइज को कम करता है। दूसरा क्या होता है, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन, अंदर के इलेक्ट्रॉन्स का बाहर के इलेक्ट्रॉन्स को रिपल्शन, वो प्रतिकर्षित करता है, आकार को बढ़ाता है। अब यहां पर क्या होता है, दोनों फोर्सेस एक दूसरे को काउंटर बैलेंस कर, वी आर स्टडीइंग here ना, शील्डिंग एंड डीशील्डिंग इफेक्ट। यहां पर क्या हो रहा है, फेरी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कब डेवलप होगी, जब इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षण बल इलेक्ट्रॉन नाभिक आकर्षण बल, बच्चों इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस अट्रैक्शन के ऊपर डोमिनेट करेगा इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन, तब फेरी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी डेवलप होती है। तीसरा बिंदु यहां पर है कि परमाणु एक दूसरे से बहुत अधिक दूर नहीं होने चाहिए। तो ये बच्चों हमने यहां पर भी कहा है कि यहां पर इनके बीच में डिस्टेंस कम होना चाहिए, जिससे इनके बीच में कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन हो सके दो एटम्स के बीच में। तो परमाणु एक दूसरे से बहुत अधिक दूर नहीं होने चाहिए, इससे एक्सचेंज इंटीग्रल का मान बहुत कम हो जाता है और ऊर्जा कम होने से तंत्र पर्याप्त स्थायित्व नहीं मिल पाता है। बच्चों यहां पर हमने एग्जाम्पल दिया है कि फेरी चुंबकत्व, ये फेरी मैग्नेटिज्म, ये property iron, cobalt and nickel, इन धातुओं के संकुल इनके जो कॉम्प्लेक्सेस होते हैं ये फेरी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी शो करते हैं। तो बच्चों मैंने आज यहाँ पर हम इसमें समाप्त करते हैं magnetic behaviour of metal complexes में जो प्रॉपर्टीज होती हैं उनके बारे में हमने पढ़ा है कि किस किस प्रकार का you know type of magnetic behaviour, संकुल यौगिक किस किस प्रकार का मैग्नेटिक बिहेवियर शो करते हैं। पहला हमने पढ़ा पैरामैग्नेटिज्म, अनुचुंबकत्व। दूसरा हमने पढ़ा डायामैग्नेटिज्म, प्रतिचुंबकत्व। तीसरा हमने पढ़ा लोह चुंबकत्व, जो कि लोहे की प्रॉपर्टी होती है, इसलिए इसका नाम दिया है फेरोमैग्नेटिज्म, राइट। तीसरा हमने पढ़ा fourth anti ferromagnetism, and last one, this is the fifth one, is the ferrimagnetism. So that's all in this lecture. Uh, thank you. उस पर मैं बताऊं, मैं लेक्चर डालूंगा, डाल दूंगा। हम्म, करना पड़ता है। हम्म।